प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बीए भाग फर्स्ट के पेपर first introduction of sociology समाजशास्त्र का परिचय के एक महत्वपूर्ण प्रश्न, मौलिक अवधारणा समाज, अर्थात समाज किसे कहते हैं, पर कुछ विस्तृत चर्चा करने जा रहे हैं। समाज न केवल व्यक्तियों में ही बल्कि पशु पशु पक्षियों, कीड़े मकोड़ों व अन्य जीवों के अंतर्गत भी पाया जाता है। ये कहना पूर्णतः सही है। जहाँ जीवन है वहाँ समाज है। व्यक्ति और समाज में काफ़ी निर्भरता पाई जाती है। जहाँ व्यक्ति ने एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित कर समाज के निर्माण और विकास में सहायता प्रदान की है, वहाँ समाज ने व्यक्ति का सामाजिकरण कर उसके व्यक्तित्व विकास में योगदान दिया है। व्यक्ति के अभाव में समाज की एवं समाज के अभाव में व्यक्ति की कल्पना करना संभव नहीं है। बोलचाल की भाषा में समाज का अर्थ व्यक्तियों के समूह के लिए किया जाता है। किसी भी संगठित एवं असंगठित समूह को समाज कहा जा सकता है, जैसे आर्य समाज, ब्रह्म समाज आदि। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि व्यक्तियों के संगठित एवं असंगठित समूह को बोलचाल की भाषा में साधारणतः समाज कहा जा सकता है। व्यक्तियों के अभाव में समाज की एवं समाज के अभाव में व्यक्तियों की कल्पना करना पूर्णतः संभव नहीं है। अब हम यहाँ समाज का अर्थ एवं परिभाषा पर कुछ विस्तृत चर्चा करेंगे। बोलचाल की भाषा में समाज शब्द का प्रयोग व्यक्तियों के समूह के लिए किया जाता है। किसी भी संगठित एवं असंगठित समूह को समाज कहा जा सकता है, जैसे आर्य समाज, ब्रह्म समाज, जैन समाज आदि। समाजशास्त्र में समाज शब्द का प्रयोग विशेष अर्थ में किया जाता है। यहाँ समाज का अर्थ व्यक्तियों के बीच पाए जाने वाले संबंधों के आधार पर निर्मित व्यवस्था को समाज कहा जा सकता है। अर्थात केवल बोलचाल की भाषा के अंतर्गत संगठित व्यक्तियों के संग्रह को समाज कह देना पर्याप्त नहीं है, बल्कि समाजशास्त्र के अंतर्गत समाज शब्द का अर्थ प्रयोग विशेष ढंग से लिया जाता है। यहाँ समाज का अर्थ व्यक्तियों के बीच पाए जाने वाले संबंधों के आधार पर अभिव्यक्त किया जाता है।
समाजशास्त्र के अर्थ को विभिन्न विद्वानों ने समझाने का प्रयास किया है। प्रमुख समाजशास्त्री मैकाइवर एवं पेज ने कहा है कि समाज को सामाजिक संबंधों का जाल एवं ताने बाने के रूप में परिभाषित किया जाता है। आपने संबंधों के इस सदैव परिवर्तित होते रहने वाली व्यवस्था को ही समाज कहा है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि प्रमुख समाजशास्त्री मैकाइवर मैकाइवर एवं पेज समाजशास्त्र को, समाज को समझाते हुए कहते हैं कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है और संबंधों के इसी जाल को समाज कहा जा सकता है। अर्थात जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, परस्पर अंतःक्रिया होती है, तो अंतःक्रिया के माध्यम से ही संबंधों का निर्माण बनता है, संबंध बनते हैं। संबंधों की इसी व्यवस्था को समाज के नाम से जाना जा सकता है। प्रमुख समाजशास्त्री पार्सन्स ने समाज के, समाज की परिभाषा को समझाते हुए कहा है कि आपने समाज को उन मानवीय संबंधों की संपूर्ण जटिलता के रूप में परिभाषित किया है जो साधन एवं साध्य साधन साध्य संबंधों के रूप में क्रिया को विशेष महत्व दिया जाता है और किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए साधन के रूप में किए गए कार्य को ही क्रिया कहा जाता है। ऐसी क्रिया से उत्पन्न संबंधों को ही सामाजिक संबंध और उन मानवीय संबंधों से बनने वाली संपूर्ण जटिल व्यवस्था को समाज कहा जा सकता है। प्रमुख समाजशास्त्री पार्सन्स ने भी समाज को समझाते हुए कहा है कि समाज संबंधों की संपूर्ण जटिलता के रूप में है, संबंधों के रूप में है जो क्रिया के विशेष महत्व एवं उद्देश्य की पूर्ति के लिए साधन के रूप में कार्य करता है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, परंतु संबंधों के जाल के अंतर्गत किसी क्रिया एवं उद्देश्य की पूर्ति के लिए जब व्यक्ति साधन के रूप में क्रिया से उत्पन्न संबंधों को ही सामाजिक संबंध और उन मानवीय संबंधों के बीच बनने वाली संपूर्ण जटिल व्यवस्था को समाज कहा जाता है। प्रमुख समाजशास्त्री मैकाइवर पेज, पार्सन्स व अन्य विद्वानों ने समाज के अर्थ को समझाने का प्रयास किया है। उपयुक्त परिभाषाओं के आधार पर कहा जा सकता है कि व्यक्तियों के बीच पनपने वाले संबंधों की संपूर्ण जटिल व्यवस्था को समाज कहा जा सकता है। अर्थात व्यक्तियों के मध्य पनपने वाली संपूर्ण जटिल सामाजिक व्यवस्था को समाज कहा जाता है। हमने समाज किसे कहते हैं, समाज का अर्थ एवं परिभाषाओं पर कुछ विस्तृत चर्चा की थी। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम समाज की प्रमुख विशेषताएँ क्या हैं पर कुछ विस्तृत चर्चा करेंगे। जहाँ एक और हमने कहा कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है और संबंधों के इसी जाल को समाज कहा जा सकता है के आधार पर ही विभिन्न विद्वानों ने समाज की कुछ विशेषताओं पर विस्तृत चर्चा की है। उन पर हम चर्चा करें तो हम कह सकते हैं कि समाज के अंतर्गत पारस्परिक जागरूकता पाई जाती है। अर्थात समाज में पारस्परिक जागरूकता पाई जाती है। जागरूकता के अभाव में संबंधों का निर्माण नहीं हो सकता। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति जागरूक अवस्था में एक दूसरे से विचार करें या विचारों का आदान प्रदान करें करते हैं और अंतःक्रिया करते हैं, तभी संबंधों का निर्माण होता है। अर्थात हम यहाँ कह सकते हैं कि समाज के अंतर्गत पारस्परिक जागरूकता पाई जाती है। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति परस्पर विचारों का आदान प्रदान करते हैं और विचारों के आदान प्रदान के माध्यम से जो जागरूकता की स्थिति उत्पन्न होती है, उसे ही समाज की श्रेणी के अंतर्गत माना जाता है। दूसरी विशेषताओं के संबंध में हम कहें कि समाज अमूर्त है। समाज व्यक्तियों का समूह न होकर उनमें पाए जाने वाले संबंधों का एक जाल है, जो कि अमूर्त होते हैं। इन्हें देखा नहीं जा सकता, छुआ नहीं जा सकता, इन्हें केवल अनुभव किया जा सकता है या महसूस किया जा सकता है। समाज अमूर्त है। अमूर्त से अभिप्राय है कि समाज एक ऐसी स्थिति है जिसे देखा नहीं जा सकता। अर्थात समाज व्यक्तियों का समूह न होकर उन समूहों के मध्य पाए जाने वाले संबंधों की एक व्यवस्था है जिसे देखा एवं छुआ नहीं जा सकता। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि समाज अमूर्त है। तीसरी विशेषता हम यह कहें कि समाज में समानता एवं असमानता पाई जाती है।
समाज में समानता एवं असमानता दोनों ही देखने को मिलती हैं। ये दोनों ही समाज के लिए आवश्यक तत्व हैं। ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। किसी ऐसे समाज की कल्पना नहीं की जा सकती जिसमें पूर्णतः समानता एवं असमानता हो। समाज में जहाँ एक और समानता पाई जाती है, वहीं कुछ असमानताएँ भी पाई जाती हैं। समाज में समानता व असमानता के अधीन देखा जा सकता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि समाज के अंतर्गत समानता एवं असमानता पाई जाती है। समाज में समानता एवं असमानता ही दो, दोनों ही देखने को मिलती है। समाज के लिए आवश्यक तत्व है कि दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। अर्थात समाज के अंतर्गत समानता भी है और असमानता दोनों ही देखी जा सकती हैं। जहाँ एक और समानता पाई जाती है तो वहीं कुछ असमानता के तत्व भी पाए जाते हैं। अर्थात समाज के अंतर्गत समानता एवं असमानता दोनों के ही तत्व विद्यमान होते हैं। समाज में सहयोग एवं संघर्ष पाया जाता है। समाज में दो समाज में दो व्यक्ति दो शक्तियाँ पाई जाती हैं। वे शक्तियाँ जो एक एकता के सूत्र में बांधती है और वे शक्तियाँ जो एक दूसरे से पृथक करती हैं। समाज में पारस्परिक, राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक हर क्षेत्र में सहयोग देखने को मिलता है। इसके अभाव में परिवार अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकता है। समाज में सहयोग के साथ साथ संघर्ष भी देखने को मिलता है। संघर्ष का मुख्य कारण शारीरिक एवं सांस्कृतिक भिन्नताएँ हैं। जहाँ एक और हम ये कहें कि समाज के अंतर्गत संबंधों का जाल है, उसी के आधार पर हम यह कहें कि समाज में एक और सहयोग एवं दूसरी ओर संघर्ष आदि की स्थितियाँ भी देखी जा सकती हैं। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि समाज में विभिन्न प्रकार की शक्तियाँ पाई जाती हैं, जिनमें एकता की भावना भी देखी जा सकती है और सहयोग की स्थिति भी देखी जाती है, तो वहीं एक और संघर्ष की स्थिति भी पाई जाती है। समाज अन्योन्य अन्योन्याश्रितता पर आधारित है। अर्थात हम यह कहें कि कि समाज के अंतर्गत सामान्यतः एक दूसरे व्यक्ति के प्रति अन्योन्याश्रितता पाई जाती है।
अन्योन्याश्रितता समाज की एक अत्यंत महत्वपूर्ण विशेषता है। यह माना, यह मानव जीवन, सभ्यता, संस्कृति एवं उन्नति का महत्वपूर्ण आधार है। मनुष्य को अपनी विभिन्न आवश्यकता हेतु दूसरों से संबंध स्थापित करना एवं एवं उन पर निर्भर रहना पड़ता है। आदिम काल से ही मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु एक दूसरे पर आश्रित रहता रहा है। आधुनिक जटिल समाजों में यह अन्योन्याश्रितता और अधिक बढ़ती जा रही है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि समाज के अंतर्गत व्यक्ति की विभिन्न प्रकार की आवश्यकताएँ होती हैं। इन आवश्यकताओं को पूर्ण करने के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहना पड़ता है। निर्भर रहने की यह स्थिति ही अन्योन्याश्रितता के नाम से जानी जा सकती है। समाज की अन्य विशेषताओं के संबंध में हम यह कहें कि समाज सदैव परिवर्तनशील एवं जटिल व्यवस्था है। समाज की महत्वपूर्ण विशेषता सदैव परिवर्तनशीलता की प्रकृति है। विभिन्न प्रकार से समाज में परिवर्तन आते रहते हैं। व्यक्ति की परिस्थिति एवं भूमिका बदलती रहती है। समाज की सामाजिक संरचना में कभी परिवर्तन आता है। कोई भी समाज आज वैसा नहीं है जैसा वर्षों पहले था। समाज एक जटिल व्यवस्था है जो बदलती रहती है। अर्थात हम यह कह सकते हैं कि समाज व्यवस्था के अंतर्गत जटिलता की स्थिति देखी जा सकती है जो बदलती रहती है। इसके साथ ही हम कहें कि समाज केवल मनुष्यों तक ही सीमित नहीं है। समाज केवल मनुष्यों तक ही सीमित नहीं होकर पशु पक्षियों में भी पाया जाता है। इसलिए मैकाइवर एवं पेज ने कहा है कि कि जहाँ कहीं जीवन है वहाँ समाज है। पशुओं एवं जीवों में यह समाज कुछ समय एवं जाग जागरूकता की स्थिति के अंतर्गत देखा जाता है। इनमें पारस्परिकता एवं सहयोग पाया जाता है। समाजशास्त्र में हम केवल मानव व मानवीय समाज की घटनाओं का ही अध्ययन कर सकते हैं, बल्कि अन्य जीवों की घटनाओं का अध्ययन नहीं कर सकते। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने समाज किसे कहते हैं, समाज का अर्थ, परिभाषा एवं विशेषताओं पर कुछ विस्तृत चर्चा की है। नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत इसी चैप्टर को कंटिन्यू रखा जाएगा। Okay, thank you.